इस वीडियो में हम फार्मूला नंबर थ्री जो है सॉल्व करते हैं। क्या है ये? Integrals of some particular functions. Chapter seven है इंटीग्रल्स ट्वेल्थ MATHS एनसीईआरटी, यानी ये 7.4 का Introduction है। देखो हम Some Particular Functions का प्रूफ देख रहे हैं। हम वन भी, वन पर भी सेपरेट वीडियो था, टू पर भी था, थ्री पर भी सेपरेट सेपरेट वीडियो है। क्वेश्चन थ्री करेंगे हम, यहाँ पर करेंगे integration d x upon x square plus a square equal one by a tan inverse x by a plus c है। ठीक है, एल एच एस लेके सॉल्व करना है तो यहाँ पे लिखूँ मैं L H S. L H S क्या है मेरे पास? इंटीग्रेशन डी एक्स अपॉन में x square plus a square. कैसे सॉल्व करेंगे? यहाँ पर देखो डिनोमिनेटर में x square plus a square है, तो मैं क्या करता हूँ मालूम, यहाँ पर एक्स पर ना ए टेन थीटा पुट करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, मैं एक्स पर यहाँ पे लिखूँ मैं बात को, put x equal to a tan theta. ठीक है, ठीक है। अब ऐसे यानी हम सब्सटीट्यूशन मेथड कर रहे हैं, हम एक्स पे हम टेन थीटा रखिए, देन क्या करना पड़ेगा इसको, फिर यहाँ पे लिखूँ मैं देन इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, differentiate with respect to theta के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं हम। तो ये dx क्या होगा बोलो, dx upon d theta equal a constant है बाहर लो, टेन थीटा का क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है। ठीक है, ठीक है। यहाँ से मुझे dx लेना है, डी थीटा इधर मल्टीप्लाई में जाएगा, तो फाइनली dx क्या होगा बोलो, a sec square theta into d theta. ठीक है, एक ये वैल्यू आ गई, और x क्या है मेरे पास, ये है। इन दोनों को वैल्यू इसको मान के चलो थोड़ी देर के लिए, इसको इक्वेशन वन बोलो, इसको इक्वेशन टू बोलो, ये दोनों बिना इसके अंदर पुट कर देंगे हम, सब्सटीट्यूशन मेथड हमारे को आता है। तो फाइनली देखो integration d x, d x पे पूरी वैल्यू लिख देता हूँ मैं, a sec square theta into d theta upon में, अपॉन में एक्स, एक्स स्क्वायर है, एक्स क्या रखे थे हम, a tan theta, x square रहने से फाइनली क्या होगा, ये a square tan square theta होगा। एक्स की वैल्यू ए टेन थीटा थी, स्क्वायर रहने से a square tan square theta हुआ, रिमेनिंग प्लस यहाँ पे ए स्क्वायर बचा, राइट ना। डिनोमिनेटर से देखो ए स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो फाइनली देखो integration numerator as it is रहने a sec square theta d theta upon में ए स्क्वायर अगर यहाँ से कॉमन लिया तो रिमेनिंग यहाँ पे क्या बचता है बोलो, tan square theta plus one होता, राइट ना, ये स्क्वायर है। ठीक है, देखो ये स्क्वायर गया तो ये चले गया, राइट। तो फाइनली यहाँ पे क्या क्या मिला बोलो, इंटीग्रेशन ऊपर क्या बचा, न्यूमरेटर में sec square theta d theta upon में क्या बचा बोलो, अपॉन में one plus tan square theta, right ना, one plus tan square theta. और one plus tan square theta अपने को बात तो मालूम है, आइडेंटिटी मालूम है, one plus टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है। तो ये one plus tan square theta और ये sec square theta get cancel, right ना। यहाँ पर one plus tan square theta के साथ ए भी बचा देखो, क्योंकि ए स्क्वायर था या ए भी बचा, राइट, ठीक है। तो फाइनली देखो अब क्या बचा, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन न्यूमरेटर से डी थीटा बचा, राइट, अपॉन में अपॉन में यहाँ पर वन प्लस टेन स्क्वायर गया तो ए बचा, ए बचा, राइट, ठीक है। ये ए डिनोमिनेटर में है, यानी वन बाई ए कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन के बाहर लो, तो वन बाई ए को अगर बाहर लिया तो इंटीग्रेशन डी थीटा हुआ, राइट। और वैसे भी अपने को मालूम है इंटीग्रेशन डी एक्स क्या होता है बोलो, एक्स होता है plus some constant value c होती। तो यहाँ पर देखो क्या होता है, one by a as it is रहने, इंटीग्रेशन डी थीटा क्या होता है, थीटा होता है plus some constant value c, ठीक है। अब ये थीटा की वैल्यू ना हम यहाँ से लाना पड़ेगा, थीटा की वैल्यू यहाँ से लाना पड़ेगा। इसको देखो मैं थोड़ा यहाँ पे सॉल्व करूँ, मैं इसको यहाँ पर कर रहा हूँ मैं, टेन थीटा यहाँ से क्या होता है बोलो, टेन थीटा क्या होता है, ए इधर यहाँ पे क्या होता है, एक्स बाई ए होता है, क्या होता है, एक्स अपॉन ए होता है, ठीक है। फाइनली थीटा, इसको अगर हम आर एच एस तो इनवर्स में जाएगा, क्या होगा ये tan inverse x by a होगा, ये थीटा की वैल्यू है, इस वैल्यू को यहाँ पे पुट कर रहा हूँ मैं, वन बाई ए, थीटा पे क्या आएगा, tan inverse x by a plus some constant value c, ये रिजल्ट प्रूफ करने का था, one by a tan inverse x by a plus c. Simple way से डिस्कस किया मैं, वीडियो को पॉज करके इसे नोट करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो।